है फ्रेंट्स वेलकंटो मैं चैनल लेभी रॉक्स टीम्स तो गाईज मैं आप लोगों के लिए एक और मैच कवर करने जो कि हिराजे का बेस्बॉल एमलबी लीग का एले डी वॉर्सिस एले एक के बीस साथ घंटे ब्यालेस मिनट के बाद तो इस मैच की सुबा तो टीम में आपको फाइनल नहीं दे पाऊंगा क्योंकि क्या रहत है कि मैच मैच शुरू करता हूं देने आठ से नो बजे के बाद तो यह मैच तो साड़े साथ के करीब है तो यह जो मैच आप देख रहे हैं इन दोनों टीम्स के वीच पहले भी एक मैच हो चुका है जिसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए बट लाइनस बार बार चेंज होती है हर मैच में स्कुरेड चेंज होता है इसलिए कॉन्फिडेंट ओकर अगर कोई प्लेयर नहीं खेल रहा तो चेंज कर ले ना गाईज और इस मैच की आपको मैं फाइनल टीम कोशिश करूँगा यहां द तो आगे और मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जाओ जाकर विजिट करो एंड गाईज जोईन हो जाओ तो चलते हैं गाईज इस मैच की और तो मैं बात करूँ इस मैच में जो कॉम्बिनेशन है वो एले की तरफ थोड़ा ज्यादा फेवर में है ऐसा आपको लगेगा बैट में फेवर में किसी के नहीं हो क्योंकि यह बेसबॉल है इसमें किसी के फेवर में नहीं होना इसमें तो जो प्लेयर पे आपको लग रहा है कि हाँ भाई अच्छा परफॉर्म कर सकते है बस उसके कि कई बर क्या रहता है प्लेयर बिना एक एक सिंगल रन लेते हो यह मतलब रन्स में आपको समझाता हूँ यह सिंगल आपको देख रहा होगा सिंगल पॉइंट अर्न करते हो यह पूरा तीन स्ट्राइक लेकर आउट हो जाता है इसलिए मैं इस प्लेयर की गलती नहीं बोलू और प्लस इसने एलेडी के खिलाव पिछले मैच परफॉर्मस नहीं आरे तो एंबी के खिलाव भी और नॉर्मल सा एक गाईज विदाओ इसने दो होम रन मारे थे देख लो गाईज आगे से बात करूं नेक्स पेर इसका नाम है जी जुएं लेगरिस इसने एलेडी के सामन लुहाँ एरेंडन को तो एरेंडन जो प्लियर है यहाँ टॉप का इंफिल्डर है सेलेक्शन पता नहीं क्यों कम है लोगों ने इसको इसलिए निकाल है क्रेडिट बचाने के लिए लेकिन अगर एगर आप इस चक्कर के बड़े बड़े प्लियर निकालते जाओगे देन लॉस आप कोई जेलना पड़ेगा सी सीगर की बात करूँ सीगर गाइस वाइस कैप्टनशिप के लिए बहुत अच्छा बले रहा है पिछले मैच में इसी टीम के खिलाफ होम रन मारा था एक होम रन के बारा पॉइंट्स मिलते हैं और बारा पॉइंट बेस्बॉल में काफी माइने रखते हैं मनसी की बात करूँ तो मनसी ने पिछले मैच में ले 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 के खिलाफ इसी टीम के खिलाफ दो होम रन लगाए थे गाइस जो की बहुत बड़ी बात है ले डी के लिए और आगे से बात करूँ नेक्स पेर की जो की आपको दिखता है जे रॉजस रॉजस को मैं से ले रहा हूं फर्स्ट मैच में बहुत अच्छा चला था एक्चुली थोड़ा नीचे का प्लेयर है मतलब ज्यादा जल्दी तो इसकी अगर माज सोचें तो स्टाइक पे नहीं आएगा तो इसकी जगा नदर प्लेयर भी ट्राय कर सकते हैं बट क्रेडिड इश्यू क नजर अंदास ना करता है मैंने इसको लिए आगे से बात करूँ पिचर की तो यहां से लोगा डी में को डी में ने प्रीवेस मैंच नहीं खेला क्योंकि इसमें को बहुत कम मोका मिलता है बड़े बड़े प्लेयर इनमें अलग-अलग-अलग पिचर आते रहते हैं पिचर क को जी एल अगर बनाओगी तो आप ड्रॉप भी कर सकते हो मलब कोई भी पिचर मतलूब बले ब्लैंक पिचर ले लो जो ना खेल रहो लेकिन जब माइनस होते ना पॉइंट तो आपकी जी एल हार में बदल जाती है आगे से बात करूँ से गाइस कैचर की तो कैचर से लोग कैपटन एम मुंसी तो यही मेरी टीम गाइस मिलता होगी वीडियो में बबाए